दोस्तों, मैं हूं उत्तम पटेल और आज के इस वीडियो में मैं आपको हेल्थ इंश्योरेंस की कुछ खास ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपको ज़रूरी पता होना चाहिए। अगर आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस है या आप हेल्थ इंश्योरेंस लेने की सोच रहे हैं तो इन कंडीशंस को जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। इसमें सबसे पहला है वेटिंग पीरियड। सभी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में एक वेटिंग पीरियड होता है जिसके दरमियान कुछ बीमारियों को कवर नहीं किया जाता। हेल्थ इंश्योरेंस में एक्सीडेंट पहले दिन से ही कवर हो जाता है, लेकिन कोई भी बीमारी जैसे कि डेंगू, मलेरिया, टाइफॉइड, फीवर, इन सबको 30 दिन बाद कवर किया जाता है। मतलब नई पॉलिसी लेने के 30 दिन के अंदर अगर आपको कोई बीमारी होती है तो उसका क्लेम आपको नहीं मिलेगा। ऐसी बीमारियां जिसमें ऑपरेशन कराने की जरूरत हो, ऐसी बीमारियां जनरली पॉलिसी के 2 साल पूरे होने के बाद ही कवर की जाती है, जैसे कि piles, hernia, appendix, cataract, stone, joint replacement और any type of ear, nose और थ्रोट सर्जरी, इन सबको 2 साल बाद ही कवर किया जाता है। इसके अलावा Preexisting disease यानी पॉलिसी लेते वक्त जो आपको पहले से बीमारी हो या आपने पॉलिसी लेने से पहले कोई ऑपरेशन कराया हो तो उसे प्री एग्जिस्टिंग डिसीज कहते हैं, जिसे जनरली 3 या 4 साल बाद कवर किया जाता है और कुछ केसेस में उसे हमेशा के लिए कवर से निकाला भी जा सकता है। प्रेगनेंसी या उसकी वजह से कोई कॉम्प्लिकेशंस आती है तो उसका कवर हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में नहीं होता है। इसके लिए प्रेगनेंसी बेनिफिट पॉलिसी अलग से मिलती है, जिसमें भी लगभग जनरली 3 साल का वेटिंग पीरियड होता है। हॉस्पिटल सब लिमिट, आपकी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी में यह बात बहुत ही मान्य रखती है। अगर आपकी पॉलिसी में रूम रेंट लिमिट और अलग अलग बीमारियों में सब लिमिट्स लगे हुए हैं तो आपको काफी खर्चा अपनी जेब से देना पड़ सकता है। तो आपको अपनी पॉलिसी में रूम रेंट लिमिट और ऑपरेशंस के खर्चों पर कोई लिमिट तो नहीं है, ये जरूर जानना चाहिए। इसके अलावा हेल्थ इंश्योरेंस में कुछ जनरल एक्सक्लूजन भी होते हैं, जिसे परमानेंट एक्सक्लूजन्स भी कहते हैं, जैसे कि इंजरीज जो वॉर या वॉर जैसी सिचुएशन में होती है, इंटेंशनल सेल्फ इंजरी यानी आत्महत्या का प्रयास करना या खुद को नुकसान पहुंचाना, चाहे वो होश में किया हो या पागलपन में, किसी डेंजरस गेम जैसे कि racing, diving, scuba diving, parachuting, mount climbing जैसे गेम के कारण हुई इंजरी और क्रिमिनल एक्टिविटीज में हुई इंजरी को भी कवर नहीं किया जाता।
अल्कोहल, टोबैको या किसी मादक पदार्थ के सेवन से होने वाली बीमारी को भी यहाँ कवर नहीं किया जाता है। Weight control programme, plastic surgery, cosmetic surgery और डेंटल ट्रीटमेंट भी मेडिकल एक्सक्लूजन्स में आती है। और इंडिया में लगभग सभी health insurance company outside of India की हुई ट्रीटमेंट्स को कवर नहीं करती, इसके लिए भी अलग प्लान्स होते हैं। इसके अलावा जन्मजात रोग और मानसिक बीमारियां भी हेल्थ इंश्योरेंस में कवर नहीं होती है। हेल्थ इंश्योरेंस का लाभ लेने के लिए 24 घंटे हॉस्पिटल में एडमिट रहना होता है। ओपीडी ट्रीटमेंट हेल्थ इंश्योरेंस में कवर नहीं होती। तो दोस्तों, हेल्थ इंश्योरेंस के लगभग सभी मेन एक्सक्लूजन्स के बारे में मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दी। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे बी स्मार्ट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर से प्रेस कर लें, ताकि जब भी हम अपना नया वीडियो लाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। देखते रहे बी स्मार्ट। जय हिंद।